Hi friends, welcome to my channel gardening with Chinu Minu. Friends, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि जो कमल होता है, जिसे हम इंग्लिश में lotus कहते हैं, जो हमारा राष्ट्रीय फूल भी है, उस प्लांट को हम कैसे कमल के प्लांट को उसके root से ग्रो करें। हाँ फ्रेंड्स, ये root से आसानी से ग्रो होता है। ये दो तरीके से ग्रो होता है, एक सीड से ग्रो होता है और एक root से ग्रो होता है। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कैसे इसको root से ग्रो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कमल को root से ग्रो करने के लिए इसका root मिलना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो इसका root आप कैसे कलेक्ट करें? इसका root जनरली आप किसी तालाब से कलेक्ट कर सकते हैं या इसका root ऑनलाइन भी आजकल मिल जाता है। कमल का बहुत सारा root ऑनलाइन बहुत सारे ई कॉमर्स साइट पर इसका root मिल जाता है। लेकिन फ्रेंड्स, एक इजी मेथड है। आप अगर किसी शहर में रहते हैं या गांव में रहते हैं, गांव में रहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आपके गांव में इसका root आसानी से आपके जो तालाब है उसमें मिल जाएगा। अगर आप किसी शहर में रहते हैं तो आप इसका कोशिश कीजिए कि इसका root कैसे कलेक्ट करें। इसका root से ये बहुत आसानी से ग्रो होता है और बहुत जल्द ग्रो होता है। हम आज हमारे गांव के पास के एक तालाब में आए हुए हैं इसका root लेने के लिए। तो उससे पहले हमारा जो इस, इस इसमें जो फूल हुआ था उसे देख के हमारा मन कुछ बदल गया। तो हम पहले कमल का फूल जो है उस तालाब में जाकर तोड़ रहे हैं, ये देखिए। तो चलिए फ्रेंड, हम आपको दिखाते हैं कि इसका root हम कैसे निकालें। इसका root जनरली फ्रेंड आप कमल के जो पानी के अंदर जो होता है उससे निकाल सकते हो, या पानी के बाहर जो दलदली एरिया होता है, जो हम अपने तालाब का जो दलदली एरिया होता है उससे भी आप जो root जो फैला हुआ होता है प्लांट के नीचे उसका root होता है उससे भी आप निकाल सकते हो। ये देखिए, हमने इसका जो root है वो कैसे आसानी से ये हाथों से ही निकल जा रहा है। आप एक दो root ले लीजिए, वो काफ़ी होता है आपके कहाँ भी ग्रो करने के लिए। आप इसको गमले में ग्रो कर सकते हो। अगर आपका किसी तालाब है, आप उसमें ग्रो करना चाहते हो तो इसका तीन चार ऐसे root लेके आप उस तालाब में डाल दीजिए, उसका जो मड है उस मड में दबा दीजिए। ये उस तालाब को एक साल में उस तालाब को पूरी तरीके से कवर कर लेगा। अगर आप गमले में ग्रो करना चाहते हो तो एक दो root ले लीजिए, गमले में भी उगा दीजिए, एक तीन चार महीने में उसमें फूल भी खिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी एक आपसे गुजारिश है, अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों, मैं इसी तरीके से बहुत सारे वीडियो आपके लिए लाता रहूँ।
तो फ्रेंड, कमल के root को निकालने के बाद आप इसी तरीके से इसे बहुत अच्छे से इसे साफ कर लीजिए। ये कमल के root, इसका जो नोड एरिया है उसे बहुत अच्छे से साफ कर लीजिए। साफ करने के बाद इसमें जो पत्ते लगे होते हैं, ये देखिए फ्रेंड, इसमें जो पत्ते लगे हुए हैं उस पत्ते को आप आसानी से तोड़ दीजिए, सारे पत्ते तोड़ दीजिए। तोड़ देने से ये होता है कि उसका जो नया लीफ निकलता है उसी नोड एरिया से ये नया लीफ निकलता है और बहुत आसानी से ग्रो होता है। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने कितने सारे कमल के root जो है उसे निकाल दिया है। तो फ्रेंड्स चलिए इसे हम गमले में ग्रो करते हैं। फ्रेंड्स हमने ये सारे कमल के जो root है उसे निकाल के लाया हुआ था जो पॉन्ड से, उसे हमने दो तीन दिनों के लिए हमने रख दिया था, तो इसके वजह से ये थोड़ा ऐसा दिख रहा है। लेकिन फ्रेंड्स आप जब लाए तो इसे आप वैसे ही एक, एक दिन में ही उसे लगा दीजिए, लेकिन इसका वायबिलिटी बहुत ज़्यादा होता है। आप दो तीन दिन अगर रख लेते हो तो ये कोई दिक्कत नहीं, ये भी ग्रो हो जाता है। तो फ्रेंड्स हमने इस पॉट का सिलेक्ट किया हुआ है और हमने कुछ मोड लिया हुआ है जो तालाब का मोड है, उसी मोड से हम इसको ग्रो करेंगे। तो पॉट आप कितना थोड़ा बड़ा पॉट लीजिए, आप प्लास्टिक के पॉट में भी इसे बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हो। प्लास्टिक के पॉट हो या सीमेंट के पॉट हो या मिट्टी के गमले, कोई भी गमलों में आप इसे ग्रो कर सकते हो। तो इसके लिए आप थोड़ा बड़ा गमला ले और इसका जो वन थर्ड एरिया है, जो वन थर्ड एरिया है उससे आप जो हमारा मोड है उससे भर लीजिए। उसके बाद आप जो lotus root है उसको इसमें दबा लीजिए। ये दबाने से पहले आप इसको ज़रूर ध्यान रखना फ्रेंड, इसका जो नोड एरिया है वो मड के अंदर होना चाहिए। ये देखिए हमारा जो नोड एरिया है उस नोड एरिया को हमें मोड़ के अंदर रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसी नोड एरिया से हमारा जो न्यू ग्रोथ है वो निकलता रहता है। हमने ये देखिए ये सारे lotus के root के जो हमारा जो नोड एरिया है उसे हम मिट्टी के अंदर दबा देते हैं। इसको बहुत आसानी से आप ग्रो कर सकते हो फ्रेंड। हमारा जो root है lotus root से इसे बहुत आसानी से आप ग्रो कर सकते हो। इसे पूरी तरीके से दबाने के बाद आप इसमें बहुत कम मात्रा में पानी दीजिए फ्रेंड। अगर ज़्यादा पानी दोगे तो ये ग्रो करने में बहुत दिक्कत होगा। आप ऊपर एक इंच या दो इंच पानी इसमें भर लेंगे तो इसका जो स्प्राउटिंग है वो जल्दी हो जाएगा फ्रेंड। तो ये देखिए ये हमारा जो पानी दे रहे हैं इसका जो पानी का कलर है वो थोड़ा मैला दिख रहा है, लेकिन इसमें मिट्टी मिला हुआ है तो ऐसा दिख रहा है। अगर एक दो घंटे इसे छोड़ दिया जाएगा तो इसके बाद ये पूरी तरीके से इसका जो ऊपर की पानी है वो साफ़ हो जाएगा और ये बहुत अच्छा पानी दिखेगा। तो फ्रेंड, हमें इस तरीके से इसमें पानी भर लेना चाहिए। पानी भरने के बाद ये 10 से 15 दिनों में इसमें जो न्यू ग्रोथ है वो निकल आएगा। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स आफ्टर 12 डेज ये आप देख सकते हो इसमें तीन कमल के जो पत्ते हैं वो निकल के आ चुका है और बहुत सारे पत्ते, दो तीन पत्ते भी इसके पानी के अंदर है जो स्प्राउट करने में थोड़ा देर लगेगा। लेकिन फ्रेंड आप ये देख सकते हैं ये बहुत आसानी से इसका जो root है, कमल के root है, उससे ये ग्रो कर चुका है। तो ये बहुत ही इजी प्रोसेस था फ्रेंड। आप भी अपने घर पर ऐसे ही इस कमल के root से कमल के प्लांट को जर्मिनेट कर सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं। तो।